हे कंजूमर सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन दबा कर पाईए यौर इंडियन कंजूमर के सारे अपडेट्स यौर इंडियन कंजूमर हे दोस्तों कैसे हूँ मैं हूँ प्रसाद वेट पाठक आपकी की तरह एक आम हिंदुस्तानी ग्राहक और आज हम अन्बॉक्स और रिव्यू करेंगे फिलिप्स bt1212-15 इफ ट्रिमर का तो सबसे पहले इसकी पैकेजिंग देख लेते हैं सीरीज थाउजन का ट्रिमर है ये सामनी की बाज़ों आपको डीटेल्स दिखाई देंगे और सेल के दिनों आपको 799 रुपय तक मिल सकता है ये ट्रिमर आपको USB चारजिंग पोर्ट के साथ मिलता है जो कि एक अच्छी बात है ट्रिमर का कटिंग है डिटाजबल है और इसे आप धो सकते हैं अब चलिए जल्दी से इसकी अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं और देख लेते हमें अंदर क्या कुछ मिलता है एक बात माननी पड़ेगी कि पूरी पाकेजिंग बहुत ही जादा कॉम्पाक्ट है और बॉक्स कंटेंट अच्छी तरह से अजिफ्टेट थे बॉक्स के अंदर यूज़र मैं आपको सारी चीज़े अच्छी तरह से समझाई गई हैं उसी के साथ आपको warranty कार्ड मिलेगा दो साल की warranty के साथ आता है ये ट्रिमर आपको तीन adjustment कॉम्प मिलेंगे इस ट्रिमर के साथ जैसा कि आप अभी देख सकते हैं ये वाला कॉम्प इस्तमाल करके आप 7 मिलिमेटर के बालों की लंबाई रख सकते हैं इन कोम्स की material quality और build quality काफी ज़्यादा अच्छी है उसी के साथ आपको एक 5 mm और एक 1 mm वाला कोम मिलेगा एक मिलिमेटर वाले का रंग थोड़ा सा अलग है बाकी दो कोम्स से आपको USB to micro USB charging cable बिलेगी जिससे कि इस trimmer को चार्ज किया जा सकता है और इस cable की लंबाई सिर्फ आधा मेटर है उसी के साथ आपको एक cleaning brush मिलेगा और आप finally देख लेते हैं trimmer की तरफ तो कुछ इस तरह से military green और black color में designed है यह trimmer सामने की बाजू आपको black color का button दिखेगा design काफी अलग सी और unique है किसी military product की तरह लगता है यह trimmer side में आपको philips की branding दिखेगी green और black दोनों भी portion पूरी तरह से plastic में designed है और plastic की quality में इतनी भी जादा अच्छी नहीं कहूंगा ठीक ठाक सी है अब देख लेते stainless steel blades की तरफ philips and blades को self sharpening blades कहता है और package में हमें किसी तरह का oil नहीं मिला इने lubricate करने के लिए trimmer काफी अच्छी तरह से fit होगा आपके हाथों में काफी ergonomic design है पीछे की बाजू भी आपको एक अलग सा texture मिलेगा निचली बाजू आपको तो जैसा कि आप देख सकते है मैंने किसी तरह का comb इस्तमाल नहीं किया है और फिलाल में neckline देने की कोशिश कर रहा हूँ इस trimmer से आपको काफी even trimming मिलती है फिलाल मैं जो इस्तमाल कर रहा हूँ इसे आप इस trimmer की minimum setting कह सकते हैं इस trimmer को इस्तमाल करते हुए मुझे किसी तरह की तकलीफ महसूस नहीं हुई स्किन पर बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है यह trimmer सिर्फ यह जो area cover करता है यह इसके size के कारण काफी छोटा है अब चलिए मैं 5 mm वाला कोम इस्तमाल करके दाड़ी को trim करने की कोशिश करूँगा तो जैसा कि आपने देखा बहुत ही आफसानी से आप यह trimmer कर सकते हैं दाड़ी करने से पहले एक बार अच्छे से कंगी गुमा लेते हैं और आपको यह कंगी के इस trimmer के साथ नहीं मिलेगी अगर आप जाना जाते हैं मुझे यह कंगी के इस trimmer के साथ मिली तो आपको i button में वीडियो मिल जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं size छोटी होने के कारण जो area यह trimmer कवर करता है वो कम है इसलिए trimming के काम में आपका जादा समय जाएगा पर उसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह trimmer काफी powerful है और trimming का काम भी बहुत अच्छी तरह से कर लेता है यह trimmer कॉम को trimmer से निकालने के लिए आपको इस तरह से खीचना होगा उसे और काफी आसानी से निकल जाता है कॉम उसी के साथ blade अगर आपको निकालनी हो तो आप इस तरह से open कर सकते हैं blade removable होने के कारण आप इस trimmer की सफाई अच्छी तरह से कर सकते हैं जी हाँ आप blade वाले potion को पानी में दो सकते हैं पर trimmer की body waterproof नहीं है इसका ख्याल रखेगा तो यह है final result आप देख सकते हैं काफी अच्छा काम किया है इस trimmer ने अगर इस trimmer के review की बात करें तो कुछ अच्छी बाते हैं और कुछ बुरी बाते हैं मैं शुरुबात करना चाहूंगा बुरी बातों से यह trimmer आपको 8 गंडे की charging के बाद सिर्फ और सिर्फ 30 मिनिट का run time देगा charging शुरू हो चुकी है यह indicate करने के लिए LED light मौजूद है पर charging पूरी हो जाने के बाद यह light बन नहीं होती है जिसे कि आपको यह indication नहीं मिलता कि charging पूरी हो चुकी है इस trimmer के साथ आपको जो charging cable मिलती है वो सिर्फ आधा मेटर लंबी है यह बहुत ही बुरी बात है इस trimmer की blade size छोटी होने के कारण आपको इसके साथ जाधा समय बिताना होगा यह trimmer किसी carry pouch के साथ नहीं आता और इसमें दिये गए हैं आपको तीन अलग-अलग combs इन तीनों combs को संभालना आपके लिए एक दिक्कत हो सकती है और इन तीनों मेंसे कोई भी combs adjustable नहीं है trimmer, तीसरा point इसकी build quality ठीक ठाक है, combs की build quality बहुत जादा अच्छी है और अच्छी design होने के कारण काफी even trimming देता है यह trimmer आखरी point इसमें जो charging port available है वो micro USB type का है तो आप आपका mobile charger इस्तमाल करके भी इस trimmer को charge कर सकते हैं 899 रुपे का price tag मद्दे नजर रखते हुए कहना पड़ेगा, यह एक अच्छा option है जो आप खरीच सकते हैं इस trimmer की best buy link आपको हमेशा की तरह नीचे description में मिल जाएगी और अगर आप थोड़ा budget बढ़ा सकते हैं तो और suggestions भी आपको description में मिल जाएगी आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाए तो जरूर वो like बटन दबाईए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो लाल बटन दबाकर Indian consumer family का हिसा बनी है मैं प्रसाद वेत पाठक अभी के लिए आपसे विदा लेना चाहूंगा और फिर मिलूंगा ऐसे किसी वीडियो में till then do remember to serve before you swipe and if you don't need you don't buy bye bye